हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए photoshop tutorial में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही मॉडर्न स्टाइल पोस्टर क्रिएट करेंगे, बहुत ही सिंपल टेक्निक्स यूज़ करके। जो कलर कॉम्बिनेशंस होंगे इस कंप्लीट पोस्टर का वो इसकी एसेंस होंगे, मतलब एक ही कलर कॉम्बिनेशन को हम लोग प्रॉपरली फॉलो करेंगे और यूटिलाइज करेंगे हमारे इस डिज़ाइन में। और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा ईजी है, तो अगर आप photoshop पहली बार भी ओपन कर रहे हो ना तो भी आप काफ़ी ईजीली फॉलो करके इस वीडियो को अपना पूरा डिज़ाइन बना पाओगे। तो मेक श्योर करें कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें, कहीं भी स्किप ना करें ताकि आपसे कोई भी स्टेप मिस ना हो। और कलर कॉम्बिनेशंस की बात आती है तो मैंने अपने जो सीक्रेट डिज़ाइन रिसोर्सेज है, बीस से भी ज़्यादा डिज़ाइन रिसोर्सेज है, वो मैंने शेयर किए थे अपने लास्ट वीडियो में। तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो जाके ज़रूर देखें इस वीडियो को देखने के बाद। तो इसी के साथ चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, सो यहाँ पर है हम लोग photoshop के अंदर स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट करके इसे मैं नाम दे दूंगा स्पोर्ट्स पोस्टर। विड्थ रखेंगे 2000 और हाइट 2500। आप अगर चाहो तो कोई भी अलग साइज़ ले सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आप इसे इंस्टाग्राम पर पोस्ट करना चाहो स्क्वायर साइज़ में तो आप 2000 बाई 2000 ले सकते हो और अपने हिसाब से डिमेंशंस जो है वो सेट कर सकते हो। रिजोल्यूशन हम लोग रखेंगे 300 पर और बाकी सब डिफ़ॉल्ट सेटिंग पर। क्लिक करेंगे क्रिएट पर। तो यहाँ पर हमने एक न्यू डॉक्यूमेंट क्रिएट कर लिया है। तो सबसे पहले तो मैं इमेज ऐड करूँगा प्लेयर का जो मुझे यूज़ करना है इस पर्टिकुलर डिज़ाइन के लिए। आप अगेन जो भी प्लेयर का इमेज यूज़ करना चाहो यूज़ कर सकते हो। और बाय the way आप ये जो कंप्लीट प्रोजेक्ट फाइल है वो तो मैं नहीं दूंगा क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप इसे अपने आप से पूरा क्रिएट करें। तो मैं रिसोर्सेज जो भी इसमें यूज़ करूँगा वो आपको ज़रूर दूंगा, जैसे कि प्लेयर की इमेजेस और आगे हम जो भी यूज़ करेंगे। ठीक है, तो आप फॉलो अलोंग कर सकते हो, डाउनलोड कर लो सब रिसोर्सेज और हम साथ में इसे क्रिएट करते हैं। सही है, तो यहाँ पर जाएंगे, ऐड करेंगे एक नया सॉलिड कलर, मतलब कि बैकग्राउंड। अभी के लिए मैं इसे ब्लैक सेट कर रहा हूँ, इसे नीचे रख देंगे और इसे नाम दे दूंगा बीजी। फिर मैं ऐड करूँगा लेकर्स का लोगो, क्योंकि मैं यही कलर्स जो है वो यूज़ करने वाला हूँ, तो ताकि मैं कलर्स को पिक कर सकूँ यहाँ से, इसीलिए मैं इस लोगो को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। फिर मैं यहाँ पर जाऊँगा, डबल क्लिक करूँगा बैकग्राउंड पर और यहाँ से जो पर्पल है उससे मैं सिलेक्ट कर लूँगा कुछ ऐसे। क्लिक करेंगे ओके पर और मैं अगर चाहूँ तो इसे हाइड कर सकता हूँ। फिर मैं ऐड करूँगा थंडर का जो आइकॉन आपने देखा था इस डिज़ाइन में जो हम यूज़ कर रहे हैं उसे, और इसे इस तरीके से मैं नीचे प्लेस कर दूंगा कुछ ऐसे। ठीक है, काफ़ी सही लग रहा है। फिर सेलेक्ट करेंगे इस हमारे सब्जेक्ट को, जाएंगे एफएक्स में और ऐड करेंगे एक ड्रॉप शेडो।
जो ड्रॉप शेडो के प्रॉपर्टीज़ है उससे मैं एक्चुअली फर्स्ट ऑफ ऑल इसे इस तरीके से मैं मूव कर सकता हूँ जहाँ भी मैं चाहूँ, और ओपेसिटी हम रखेंगे 20% और साइज़ को 2 पे रखेंगे, और जो डिस्टेंस है उसे हम कम ज़्यादा कर सकते हैं डिपेंडिंग कि जैसा हमें लुक चाहिए। तो ये मुझे काफ़ी सही लग रहा है। इसे थोड़ा सा नीचे इस तरीके से मूव कर दूंगा तो एक हल्की सी डेप्थ आ जाएगी हमारे सीन में। और फिर इस ले इस प्लेयर की इमेज को मैं सेलेक्ट करूँगा, जाऊँगा फ़िल्टर, शार्पन और शार्पन मोर, ताकि हल्का सा ये शार्प लगे और थोड़ा सा जो मुझे ग्रंजी लुक चाहिए वो भी मिले। ठीक है, अब मैं लेकर्स के लोगों को अभी के लिए डिलीट कर देता हूँ, थोड़ा सा इरिटेट कर रहा है मुझे वो वहाँ पर, बाद में हम ऐड करेंगे इसे। फिर मैं सिलेक्ट करूँगा टेक्स्ट टूल और जो भी मैं टेक्स्ट टाइप इन करना चाहता हूँ वो मैं टाइप कर लूँगा। तो मैं सबसे पहले तो नाम जो है इस टीम का वो टाइप कर देता हूँ जो कि है लेकर्स, और जो फॉन्ट मैं यूज़ करूँगा वो होगा बेबिस। मैं फॉन्ट भी आपको दे दूँगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो यहाँ पर हम इसे सेट कर देंगे, इसे मैं सेट कर दूँगा माइनस टेन या ट्वेंटी पर, और फिर इसे स्केल करके इस तरीके से बड़ा कर देंगे और इटैलिक में रखूँगा इस पर क्लिक करके, और रोटेट भी कर देता है शिफ्ट होल्ड करके यहाँ पर इसे मैं प्लेस कर दूंगा और इस तरीके से बड़ा कर लेंगे काफ़ी, तो दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। और इसे मैं नीचे प्लेस कर दूंगा सबसे पहले, फिर मैं यहाँ से जो बैकग्राउंड कलर है इसको पिक कर लूँगा और इसका एक लाइटर टोन यहाँ पर सिलेक्ट कर लूँगा ताकि थोड़ा सा और अच्छा दिखे ये।
और जैसे कि मैंने पहले भी कहा है कि कलर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी डिज़ाइन या एनिमेशन में, इसीलिए आपका कलर एक्यूरेसी के साथ काम करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली जब आप एक किसी बड़े ब्रांड के लिए काम कर रहे हो। और यहीं पे सबसे ज़्यादा काम आते हैं BenQ के डिज़ाइन व्यू सीरीज़ के मॉनिटर्स, जिनमें अभी-अभी उन्होंने दो न्यू मॉनिटर्स ऐड किए हैं, P D two seven zero five U जो कि मैं अभी खुद यूज़ कर रहा हूँ, और P D three two zero five U जो कि इसका 32 इंच वाला वर्जन है। ये जो मॉनिटर्स है ये आता है फोर के I P S display के साथ, और ये मॉनिटर्स वर्ल्ड के सबसे पहले Pantone skin tone validated monitors है विथ H D R ten certification, जो कि इनके डिस्प्ले को सुपर कलर एक्यूरेट बना देता है। और हमें मिल जाती है 350 निट्स की brightness and 99% S R G B colour gamut. अब बिल्कुल ये मॉनिटर्स एक प्रीमियम सेगमेंट में आते हैं, बट मेरे हिसाब से ये एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो हर एक प्रोफेशनल डिज़ाइनर या एनिमेटर को करनी चाहिए। और ये मैं सिर्फ इसीलिए आपको सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि इसका जो ओल्डर वर्जन है P D two seven double zero U, ये मैं पिछले 3 सालों से यूज़ कर रहा हूँ और मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही बढ़िया रहा है इन मॉनिटर्स को लेके। तो अगर आप इन मॉनिटर्स को चेकआउट करना चाहते हैं तो मैं इसकी बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अब चलिए कंटिन्यू करते हैं हमारा ट्यूटोरियल।
फिर प्रेस करेंगे कंट्रोल जे इसे डुप्लीकेट करने के लिए, जो फिल है उसे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पे। जाएंगे एफेक्ट्स में, ऐड करेंगे एक स्ट्रोक, वाइट स्ट्रोक बेसिकली, और इसे मैं सेट करूंगा सेंटर पे।
सिक्स काफ़ी सही लग रहा है, प्रेस करेंगे ओके और फिर मैं इसे यहाँ पर कुछ ऐसे मूव कर लूँगा। बेसिकली हम इसे हल्का सा ऑफसेट कर देंगे ताकि ये थोड़ा सा और उभर के हमें दिखे। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है एज ऑफ now. और एक चीज़ मुझे इस इमेज के साथ करनी है वो है एक स्ट्रोक ऐड करेंगे अराउंड द इमेज. तो यहाँ पर जाएंगे एफएक्स में और ऐड करेंगे एक स्ट्रोक, सेम ही साइज रखूँगा सिक्स की और क्लिक करेंगे ओके पर। तो ये थोड़ा सा और पॉप आउट हो रहा है जो कि काफ़ी अच्छा एक लुक हमें मिल जा रहा है यहाँ पर। फिर और जो भी डिटेल्स हमें ऐड करनी है वो ऐड कर देते हैं, जैसे कि और जो लेकर्स का टेक्स्ट है उसका भी मैं और एक टेक्स्ट यहाँ पर लिख लूँगा लेकर्स, और इस बार मैं इसे रखूँगा वाइट पर या ऑफ वाइट कुछ ऐसे। और जो फॉन्ट मैं लूँगा वो होगा integral C F, demi bold सही लग रहा है, और इसे इटैलिक कर लेंगे फिर से और इसे मैं प्लेस कर दूंगा यहाँ पर। ऑल राइट, सो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब कुछ एलिमेंट्स ऐड कर देते हैं, और या उससे पहले तो फिर अब नेक्स्ट मैं इस बंदे का एक्चुअली मुझे नाम नहीं पता, मैं बास्केटबॉल इतना ज़्यादा देखता नहीं हूँ, बट येस पोस्टर में क्यों ना हम बास्केटबॉल का प्लेयर यूज़ करें, what a logic. तो मैं इसे अभी के लिए नाम दे देता हूँ जॉन स्मिथ, और इसे मैं कर लूँगा छोटा काफ़ी। स्पेसिंग जो है, कर्निंग जो है उससे मैं हल्की सी बढ़ा दूंगा कुछ ऐसे, ताकि रीडेबिलिटी अच्छी रहे इस टेक्स्ट की, कुछ ऐसे। फिर चलिए कुछ सपोर्टिंग एलिमेंट्स यहाँ पर ऐड कर देते हैं। तो वो बनाने के लिए मैं सिलेक्ट करूँगा रेक्टेंगल टूल, और मैं बहुत ही एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट यहाँ पर बनाने वाला हूँ। आप चाहे तो कोई भी कोई भी अलग भलता एलिमेंट बना सकते हैं और यूज़ करके देख सकते हैं कि क्या वो आपके डिज़ाइन के साथ अच्छा दिख रहा है कि नहीं। और एक चीज़ एलिमेंट बनाने से पहले मुझे लग रहा है जो ऐड कर सकते हैं वो है थंडर में जाएंगे, एफएक्स में जाके एक ड्रॉप शेडो में ऐड कर सकता हूँ थंडर के लिए। ग्लोबल लाइट को ऑफ कर देंगे और इस तरीके से रखूँगा मैं, बट I don't think कि अच्छा लग रहा है कि नहीं, I am not really sure. तो डिस्टेंस को ज़ीरो पे रख के देखते हैं और हल्की सी नॉइज़ यहाँ पर ऐड कर दूँगा। तो यस, काफ़ी अच्छा लग रहा है, सटल बट नाइस। तो चलिए अब एलिमेंट बनाते हैं। रेक्टेंगल टूल सिलेक्ट करेंगे और इस तरीके से मैं एक शेप बना लूँगा, ठीक है। फिर मैं प्रेस करूँगा कंट्रोल टी और कंट्रोल होल्ड करके मैं इस तरीके से ना इसे नीचे मूव कर लूँगा कुछ ऐसे, यस। एंड फिर इसका जो कलर है वो पिक विप कर लेंगे same yellow colour. Alt hold करके क्लिक करके मैं ड्रैग करूँगा एक डुप्लीकेट बनाने के लिए कुछ ऐसे, और फिर कुछ और मैं इस तरीके से शेप्स जो है वो बना लूँगा, पांच बना लेते हैं। फिर इन सभी शेप्स को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जाकर प्रॉपरली अलाइन कर देंगे। फिर प्रेस करेंगे कंट्रोल ई, जिससे ये सभी शेप्स मर्ज हो जाएंगे। और फिर मैं यहाँ पर इन्हें एज अ सपोर्टिंग एलिमेंट जैसे भी यूज़ करना चाहूँ वो यूज़ कर सकता हूँ। मैं एक्चुअली कंट्रोल होल्ड करके इनको और इनको और भी ज़्यादा स्क्यू कर दूंगा तो काफ़ी सही लग रहा है। और एक कॉपी, ओह सॉरी, इसे सेलेक्ट करेंगे और एक कॉपी मैं रखूँगा यहाँ पर, बैलेंस्ड रहे। फिर ऐड कर देंगे हमारा जो एनबीए का लोगो है, इसे मैं यहाँ पर प्लेस कर दूँगा। और फिर जाएंगे एफएक्स में कलर ओवरले और इसे दे देंगे वही सेम येलो कलर। काफ़ी अच्छा लग रहा है ये। और फिर मैं क्या करूँगा, जो और एडिशनल टेक्स्ट है, जैसे हो सकता है कोई लोकेशन या कुछ भी इन्फो अगर आपको देनी है तो वो आप ऐड कर सकते हो यहाँ पर चाहिए तो। बट अभी के लिए मैं इसे ऐसे ही रखता हूँ। और लोगो ऐड कर देंगे लेकर्स का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इससे मैं यहाँ पर या यहाँ पर कुछ ऐसे प्लेस कर दूंगा, जो कि दिखने में और भी अच्छा लगेगा आई थिंक. यस, सो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और जो इसका जर्सी नंबर है एट, उसे भी हम as a design element use कर सकते हैं। तो टेक्स्ट टूल में टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करेंगे, एट टाइप इन कर दूंगा मैं यहाँ पर, और फिर यहाँ जाकर इसे मैं सेट कर दूंगा बेबस फॉन्ट पर, कुछ ऐसे साइज़ बढ़ा देंगे फॉन्ट की काफ़ी ज़्यादा। और अब हम इसे यूज़ करेंगे एज अ डिज़ाइन एलिमेंट। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से प्लेस कर सकता हूँ इसके नीचे कुछ ऐसे। और जो कलर है वो मैं बैकग्राउंड का लेके इसका एक लाइटर टोन ले लूँगा, तो ये काफ़ी अच्छा एक लुक हमें मिल जाएगा। और फिर सेम मैं इसे यहाँ पर मूव कर दूँगा, छोटा कर लेंगे थोड़ा सा। फिर इसका जो फिल है उससे मैं सेट कर दूंगा ज़ीरो पे, जाएंगे एफएक्स में और ऐड करेंगे स्ट्रोक, वाइट ही रखते इस बार, और इसे मैं सेट कर दूंगा अराउंड फोर पे। और एक हल्का सा ग्रंजी या नॉइज़ इफेक्ट ऐड करने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाकर क्रिएट करूँगा एक न्यू सॉलिड कलर, इसे रखेंगे ब्लैक पर। फिर राइट क्लिक करके इसे कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट कर लेंगे। मैं इसे नाम दे देता हूँ नॉइज़, और फिर जाएंगे फिल्टर, नॉइज़, ऐड नॉइज़ पर, और मैं इसे रखूँगा around maybe eight to ten percent is fine. Gaussian पे रखेंगे और मोनोक्रोमैटिक, क्लिक करेंगे ओके पर। और इसका जो ब्लेंडिंग मोड है उसे मैं सेट कर दूंगा स्क्रीन पर, तो हमें बहुत ही अच्छी से एक नॉइज़ मिल जाती है जो हाँ इस लुक के साथ काफ़ी अच्छा जा रहा है। और फिर मैं इसका जो फिल है उसे मैं हल्का हल्का सा कम करते जाऊंगा, थोड़ी सी ज़्यादा इंटेंस लग रही है, फिफ्टी परसेंट काफ़ी सही लुक मुझे मिल रहा है जैसे कि मुझे चाहिए था। और फिर फाइनली अगर मैं चाहूँ तो इस पर एक डस्ट ओवरले भी ऐड कर सकता हूँ। तो मेरे पास एक डस्ट ओवरले, उसे मैं कॉपी पेस्ट यहाँ पर कर दूंगा इसके ऊपर। और यस, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे हिसाब से। थोड़ा सा मैं इसको मूव करके ऐसे प्लेस कर देता हूँ।
And boom, there we go.
So that is a wrap guys. I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक कर देना यार इस वीडियो को। एम करते हैं 1000 लाइक्स का इस पर्टिकुलर वीडियो पे। तो इसी के साथ अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो, DOPE dot motions Nikhil Pawar और डोप सेटअप ब्रो पे। तीनों ही इंस्टाग्राम प्रोफाइल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.